आपकी ड्रेस के फैब्रिक के अलावा दो सबसे इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स जो ये डिसाइड करते हैं कि आपका ओवरऑल लुक किसी भी ड्रेस में कैसा जाएगा, वो है colour of your dress plus fitting of your dress. यानी कि अगर आप इन दोनों पैरामीटर्स पे थोड़ा सा भी ध्यान देते हो तो आप अपनी नॉर्मल बजट की ड्रेस को भी एक ROYAL एंड एक्सपेंसिव लुक दे सकते हो। सो गर्ल्स, फिटिंग तो डिपेंड करती है कि आप कहाँ से अपने लिए ड्रेस स्टिच करवा रहे हो। आज की वीडियो में हम बात करेंगे वो सिक्स ROYAL colours के बारे में जो अगर आप चूज करते हो अपनी ड्रेस के लिए तो डेफिनेटली एक ROYAL एंड एक्सपेंसिव लुक आपको प्रोवाइड करते हैं। तो आज मैं आपके साथ जो सिक्स colours शेयर करने वाली हूँ वो सारे के सारे न्यूट्रल colours हैं। न्यूट्रल colours के बारे में ये माना जाता है कि ये आपकी ड्रेस को काफ़ी ROYAL एंड एक्सपेंसिव लुक देते हैं। And neutral colours colour wheel पे आपको कभी नहीं मिलेंगे, बल्कि जो कलर व्हील के सेवन बेसिक colours होते हैं उनको कंबाइन करके बनाए जाते हैं न्यूट्रल कलर। तो सबसे पहले हमारा आता है ग्रे कलर। अब ग्रे में भी आपको डिफरेंट डिफरेंट शेड्स मिल जाएंगे, तो उनमें चूज करते टाइम आपको ये ध्यान रखना है कि आपको चूज करना है डव ग्रे कलर, जो कि काफ़ी लाइट शेड होता है ग्रे कलर का। अगर आपको फंक्शन के लिए कोई ड्रेस रेडी करवानी है एंड आपका बजट भी ज़्यादा नहीं है तो उस केस में आप ग्रे कलर का प्लेन में सूट स्टिच करवा सकते हैं एंड उसे आप पेयरअप कर सकते हैं नेट के ग्रे दुपट्टे के साथ। एंड अपने इस लुक को कंप्लीट करने के लिए हम आपको रिकमेंड करेंगे कि ग्रे कलर के सूट के साथ आप पेयरअप कीजिए सिल्वर कलर की jewellery. नॉर्मल फंक्शंस के अलावा अगर आप एक न्यूली वेड ब्राइड है, यानी कि आपकी अभी अभी शादी हुई है, तो भी आप एक्सपेरिमेंट कर सकती है बेज कलर के dresses के साथ। वैसे तो ये माना जाता है कि जो न्यूली वेड गर्ल्स होती है वो जनरली प्रेफर करती है ब्राइट colours को, लेकिन उन ब्राइट colours के बीच में आप डेफिनेटली ट्राई कीजिएगा बेज कलर को, ये आपको काफ़ी royal and expensive look provide करेगा। बेज कलर में आप अनारकली सूट बनवा सकते हैं, उसके अलावा शरारा सूट्स भी आजकल काफ़ी ट्रेंड में हैं, तो इस टाइप की डिफरेंट डिफरेंट dresses आप बेज कलर में ट्राई कर सकती हैं। इस कलर की dresses के साथ अगर हम jewellery कॉम्बिनेशन की बात करते हैं तो यहाँ पे आप या तो गोल्डन कलर की jewellery मैच कर सकते हैं, उसके अलावा जो पर्ल वाली jewellery होती है वो भी आप इसके साथ ट्राई कर सकते हैं। थर्ड न्यूट्रल कलर हमारा आता है वो है व्हाइट कलर, और इस कलर को आप किसी भी एज में पहन सकते हैं। इस तरीके से आप व्हाइट में अपने लिए लॉन्ग सूट स्टिच करवा सकते हैं एंड अपने दुपट्टे में हल्का सा गोल्डन लेस वर्क करवा के उसे आप पेयरअप कर सकते हैं गोल्डन कलर के फुटवेयर्स के साथ। तो जैसा कि अभी आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि व्हाइट कलर से आप बहुत ही ROYAL लुक अपने लिए क्रिएट कर सकते हैं, वो भी बहुत कम बजट के साथ। सिंपल सूट के अलावा अगर आप अनारकली सूट भी रेडी करवाते हो व्हाइट कलर में तो वो भी आपको काफ़ी ROYAL लुक प्रोवाइड करता है। सो गर्ल्स, यहाँ पे आप देख सकते हो कि न्यूट्रल colours की स्पेशलिटी यही होती है कि आपके कम बजट में भी अगर आप इन colours को चूज करते हो तो ये आपके लुक को कंप्लीटली ट्रांसफॉर्म कर देता है। इसके अलावा थर्ड ऑप्शन ये है कि आप व्हाइट कलर में एंकल लेंथ में प्लाजो सूट रेडी करवा सकते हो एंड फुल स्लीव्स के साथ अगर आप जाते हो तो वो भी आपको एक काफ़ी अच्छा लुक ऐड ऑन करता है। तो ये था हमारा थर्ड न्यूट्रल कलर। ये बहुत ही ईजिली आपको मार्केट में मिल जाते हैं, तो डेफिनेटली आप ट्राई कर सकते हो अपनी नेक्स्ट ड्रेस के लिए इन colours को। नेक्स्ट कलर जिसे अगर आप चूज करते हो तो आपकी नॉर्मल बजट की ड्रेस को भी ये काफ़ी एक्सपेंसिव दिखाएगा, वो है आइवरी कलर। वैसे तो आइवरी हम हाथी दांत को बोलते हैं, उसका जो कलर होता है हाथी के दांत का वो वाइट में थोड़ा सा अगर येलो कलर मिला दिया जाए तो वो जो कलर होता है उसको हम आइवरी कलर बोलते हैं, क्योंकि ये जो कलर है वो काफ़ी हद तक मैच करता है जो हाथी के दांत का कलर होता है उसके साथ, इसीलिए इस कलर को नाम दे दिया गया है ivory colour. So girls, this is another option, आप इस कलर को भी ट्राई कर सकते हैं अपने किसी भी पार्टी या फिर फंक्शन के लिए। हमारा नेक्स्ट न्यूट्रल कलर है black colour. As you all know girls कि ये एक यूनिवर्सल कलर है, ब्लैक एंड वाइट दोनों ही यूनिवर्सल colours होते हैं, तो ब्लैक कलर को भी आप इजीली चूज़ कर सकते हैं एंड एक ROYAL लुक अपने लिए क्रिएट कर सकते हैं। अ, अगर जो दूसरे डिफरेंट colours होते हैं उनके साथ आप कंपेयर करते हो ब्लैक एंड वाइट कलर को, तो कंपैरेटिवली ये वाले दोनों colours आपको ज़्यादा अच्छा लुक प्रोवाइड करते हैं as compare to different other colours. अब जैसा कि मैंने आपको पहले की वीडियोस में भी बताया कि जो ब्लैक कलर होता है वो यूनिवर्सल कलर है, तो आप बहुत ही ईजिली इन्हें मिक्स एंड मैच कर सकते हो डिफरेंट ब्राइट colours के साथ। न्यूट्रल colours को थोड़ा सा पॉपअप करने के लिए आप डिफरेंट ब्राइट colours के साथ भी यूज़ कर सकते हो। As you can see on screen right now, आप ब्लैक कलर को पेयर अप कर सकते हो रेड कलर के दुपट्टे के साथ। लास्ट में आता है हमारा ऑलिव कलर। वैसे तो न्यूट्रल colours की अगर हम बात करें तो और भी बहुत सारे colours न्यूट्रल कलर की रेंज में आते हैं, लेकिन आज की इस वीडियो में हम सिर्फ सिक्स colours ही आपके साथ डिस्कस करेंगे। तो ये है हमारा ऑलिव ग्रीन कलर, जिसे आप यूज़ कर सकते हो एक एक्सपेंसिव लुक क्रिएट करने के लिए। आपके व्यूज़ क्या है न्यूट्रल colours को लेके, आप हमारे साथ शेयर कर सकते हैं कमेंट सेक्शन में। तो ये था मेरा आज का वीडियो, मैं आपसे मिलती हूँ नए वीडियो में नए कॉन्सेप्ट के साथ। Till then take care and bye bye.